नमस्कार दोस्तों, आज की क्लास में हम सीखेंगे टिकर के जरिए profit and loss statement या जैसे Income statement या P&L statement भी कहते हैं, उसको समझना। और चिंता मत करिए, ये कोई बोरिंग सी अकाउंटिंग क्लास नहीं है, इसलिए हम उन्हीं फैक्टर्स पे फोकस करेंगे जो आपको इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेने में मदद करे। तो चलिए शुरू करते हैं आज profit and loss statement analyse करना सीखना। तो कंपनी पेज पे आप डायरेक्टली इस P एंड एल को क्लिक करके P and L सेक्शन में या profit and loss सेक्शन में जंप कर सकते हैं। अब एक बात का ध्यान रखिएगा कि profit and loss statement जब आप देख रहे हैं तो अगर वो कंपनी में कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट्स अवेलेबल हैं तो ज्यादातर समय कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट्स ही देखें, या दोनों स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड देखेंगे तो और बेहतर है। एक और चीज, profit and loss statement हमेशा एक साल का होता है, यानी ये जो आप स्टेटमेंट देख रहे हैं 2015, तो ये कंपनी ने अप्रैल फर्स्ट से लेकर 31 मार्च 2015 तक कैसा परफॉर्मेंस किया उसका लेखा जोखा है, और उसके मुकाबले बैलेंस शीट होती है अब तक की, यानी 2015 की जो आपको बैलेंस शीट दिख रही है ये आपको पिक्चर दिखा रही है इस कंपनी के बारे में कि जब से कंपनी शुरू हुई थी तब से लेके 2015 होते होते इस कंपनी की क्या हालत है। तो इसे आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि कई सालों का P and L मिलके बैलेंस शीट को शक्ल देता है। तो बैलेंस शीट कंपनी की ओवरऑल पिक्चर दिखाती है, P and L इस साल की पिक्चर दिखाती है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं हेड बाय हेड समझना कि profit and loss statement का किस चीज का क्या मतलब है। तो पहले है नेट सेल्स। अब नेट सेल्स को आप बेसिकली समझ सकते हैं कि कंपनी ने कितना माल बेचा, कितने रुपए का माल बेचा, उसने उस पर कितना कमाया, कुछ कमाया या लॉस में बेचा, ये सबसे उसको कोई लेना देना नहीं है। सिर्फ ये बता रहा है कि आपकी अगर दुकान है तो दुकान से आपने कितने रुपए का माल बेचा इस साल। अब अदर इनकम क्या होता है? अदर इनकम ये बताता है कि आप एग्जाम्पल लीजिए कि जैसे आप बिजनेस करते हैं तो बिजनेस में जब आप इनकम टैक्स फाइल करेंगे तो आप एक हेड दिखाएंगे कि ये बिजनेस इनकम है। उसके अलावा आपकी किसी ना किसी और हेड से भी इनकम आ रही होगी, जैसे किसी से रेंट लिया या ब्याज पे पैसा दिया था तो इंटरेस्ट आ रहा है, या फिर आपने कोई म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट किए थे, बैंक में पैसा रखा था उसका इंटरेस्ट आ रहा है। तो जो आपका मेन बिजनेस है जिससे आप अपना घर चलाते हैं उसको छोड़ के भी कम से कम हमारा बैंक में तो पैसा होता ही है जहां से इंटरेस्ट आता है, थोड़ा बहुत म्यूचुअल फंड में लगा ही होता है, तो कुछ और सोर्सेज भी सबके ऐसे होते हैं जहां से थोड़ा बहुत पैसा आ रहा होता है। तो जो मेन बिजनेस है वो आ जाता है नेट सेल्स में, और उसके अलावा हो सकता है कंपनी के पास बैंक इंटरेस्ट आ रहा हो, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट हो या कहीं से रेंट ले रही हो, तो ये उसकी होती है अदर इनकम। अब टोटल एक्सपेंडिचर, ये वो एक्सपेंडिचर है जो कंपनी को ये दोनों चीजें लाने में, चाहे सेल करने में चाहे अदर इनकम लाने में जो इसका खर्चा हुआ, ये टोटल मिला के होता है अदर एक्सपेंडिचर। जैसे अगर आप माल बेच रहे हैं एक दुकान में तो आपको दुकान का रेंट देना है, बिजली का खर्चा देना है, अपने स्टाफ को सैलरी देनी है, ये सारा एक्सपेंडिचर आ जाता है टोटल एक्सपेंस में। इसके अलावा मान लीजिए अगर आपने सेविंग्स अकाउंट खुलवाया और वहां आपने पैसे डाले तो सेविंग्स अकाउंट में आपको इंटरेस्ट मिल रहा है, वो अदर इनकम है। लेकिन सेविंग्स अकाउंट में कुछ चार्जेस भी लग सकते हैं, डेबिट कार्ड के चार्ज, अकाउंट ओपनिंग चार्ज, कुछ भी।
तो वो अदर इनकम से रिलेटेड एक्सपेंडिचर है, वो भी इस टोटल एक्सपेंडिचर में आ जाएगा। यानी हर तरीके के खर्चे जो नेट सेल्स या अदर इनकम लाने में लगे वो होता है टोटल एक्सपेंडिचर। अब बात करते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट की। तो जब भी ऑपरेटिंग शब्द आता है तो आप ये समझ लीजिएगा कि ये कोर बिजनेस की बात हो रही है, यानी माल बेच के कितना पैसा आया या कितना मुनाफा आया। तो जहां हम नेट सेल्स में बात कर रहे थे कि ये बताता है कि आपने कितने रुपए का सामान बेचा, ऑपरेटिंग प्रॉफिट ये बताता है कि अदर इनकम को हटा दिया जाए और इंटरेस्ट एक्सपेंस, बाकी हर तरह के एक्सपेंस को हटा दिया जाए, बस ये देखा जाए कि आपको जिस दुकान से आपने सामान बेचा उस दुकान को चलाने में, कच्चा माल खरीदने में, सैलरी देने में, बिजली देने में, दुकान से रिलेटेड खर्चों में आपका कितना खर्चा हुआ, तो कितने का माल बेचा और डायरेक्ट एक्सपेंस कितना था। जैसे वो दुकान भले ही आपने लोन पे ली हो और वो लोन का आप ईएमआई पटा रहे हो, लेकिन वो इस चीज़ पे काउंट नहीं होगा। ये अज्यूम कर लिया जाएगा कि अगर आपकी दुकान खुद की होती और आपको इंटरेस्ट इनकम नहीं देना पड़ता तो आप इस दुकान पे कितना कमाते। कहीं सिर्फ इंटरेस्ट के कारण आपको बिजनेस लॉस तो नहीं हो रहा। अगर इंटरेस्ट नहीं होता तो क्या आप कोर बिजनेस को प्रॉफिटेबली चला सकते थे? तो उसको कंपेयर करने के लिए कोर बिजनेस से कितना मुनाफा आया सारी सेल्स में से खर्चों को हटाने के बाद, सिर्फ business related, direct business related खर्चों को हटाने के बाद, तो ये होता है ऑपरेटिंग प्रॉफिट। ये हमें बताता है कि कैपिटल स्ट्रक्चर चाहे जो भी हो, चाहे बिजनेस ने पैसा इक्विटी के जरिए लाया हो या फिर बिजनेस ने पैसा डेट के जरिए लाया हो, जिसके इसमें ये इंटरेस्ट एक्सपेंस होगा, इन दोनों को अगर नजरअंदाज कर दिया जाए तो बिजनेस कैसा कर रहा है। इसके बाद आता है इंटरेस्ट। ये बेसिकली वो अमाउंट है जो आपने किसी से बोरो किया है, उधार पे लिया है और आपको उसको ब्याज देना है, तो ये ब्याज का अमाउंट है इंटरेस्ट। अब डेप्रीसिएशन। डेप्रीसिएशन एक बहुत इंटरेस्टिंग लेकिन सिंपल कंसेप्ट है। देखिए, अगर आपको बिजनेस करने के लिए एक लैपटॉप की जरूरत है, आप वो लैपटॉप खरीदते हैं तीस हजार रुपए में और आपको उम्मीद है कि ये लैपटॉप तीन साल चलेगा, तो अब ऐसा सोचिए कि आपने इस साल लाख रुपए का माल बेचा और उस माल को आपने पचास हजार रुपए में खरीदा था और फिर उसको अपनी दुकान से लाख रुपए में बेचा, तो अब आपका मुनाफा हो रहा है, मान लेते हैं कोई और खर्चा नहीं है तो पचास हजार रुपए। लेकिन आपने वो दुकान जब शुरू की तो साथ में एक लैपटॉप भी खरीदा, वो लैपटॉप था तीस हजार रुपए का। अब अगर उस तीस हजार रुपए को भी इस टोटल एक्सपेंडिचर में मान लिया जाए तो पचास हजार रुपए का माल जो आपने खरीदा और तीस हजार रुपए का लैपटॉप, यानी अस्सी हजार का आपका खर्चा हुआ और आपने लाख रुपए का माल बेचा, यानी आपने कमाया बीस हजार रुपए। लेकिन ये सही नहीं होगा, क्योंकि जो लैपटॉप आपने लिया तो लैपटॉप एक साल नहीं चलता, तीन साल लगभग के आसपास चल जाता है। तो ऐसे में आप पूरा तीस हजार रुपए खर्चा लैपटॉप का इसी साल का है ऐसा क्यों मान ले रहे हैं? वो लैपटॉप से आप तीन साल काम करने वाले हैं, तो उस लैपटॉप का खर्चा भी आपको तीन साल में डिवाइड करना चाहिए। तो बेसिकली अकाउंटिंग पॉलिसी के हिसाब से आप ऐसा करेंगे कि आप दस हजार रुपए इस साल खर्चा दिखाएंगे लैपटॉप का, दस हजार अगले साल और दस हजार उसके अगले साल। ऐसे में क्या होगा कि आपने पचास हजार रुपए का माल खरीदा, दस हज़ार रुपये आपका लैपटॉप का खर्चा हुआ, ये हो गया साठ हज़ार, और लाख रुपए का आपने माल बेचा था तो आप चालीस हज़ार रुपये कमाए। तो वो खर्चा जो आप इस साल का मानेंगे कि लैपटॉप पे हुआ, वो इस साल के डिप्रिसिएशन पे आएगा। यानी अगर तीन साल चलने वाला है लैपटॉप और आपने तीस हज़ार का लिया तो इस साल डिप्रिसिएशन आएगा दस हज़ार रुपये का। इसके बाद आता है एक्सेप्शनल आइटम्स। ये बेसिकली आप समझ लीजिए कि बिजनेस को या तो भूकंप आ गया और इंश्योरेंस नहीं था और कुछ ऐसा लॉस हो गया जो जनरली नहीं होना चाहिए था, या फिर बिजनेस की कोई लॉटरी निकल गई, तो कुछ ऐसा एक्सेप्शनल आइटम जो यूजुअली होगा नहीं, उसके कारण कहीं इस साल का मुनाफा कम या ज़्यादा तो नहीं दिख रहा। क्योंकि अगर ऐसा होगा कि मान लीजिए बिजनेस की कोई लॉटरी निकल गई और सौ रुपये कमाता था, इस साल हज़ार रुपये कमा लिया, तो हम ये सोच के खुश ना हो जाएं कि चलो प्रॉफिट दस गुना बढ़ गया, ये कंपनी खूब तेज़ी से प्रॉफिट कमा रही है। तो अगर प्रॉफिट एक्सेप्शनल आइटम्स के कारण बढ़ा है तो मतलब ये कोई खास अच्छी बात नहीं है, इसे आप इग्नोर कर दीजिए। जैसे गोदरेज के केस में इसका टोटल प्रॉफिट है लगभग 2340 करोड़, जिसमें से 250 करोड़ या 10% प्रॉफिट ही एक्सेप्शनल आइटम्स के कारण आया है, तो ये बहुत ज़्यादा नहीं है। इसके बाद आता है प्रॉफिट बिफोर टैक्स, और ये तो नाम से क्लियर है कि टैक्स लगने के पहले अगर कंपनी पे कोई टैक्स नहीं लगता तो उसको कितना मुनाफा होता। ये इसलिए ज़रूरी है कि अलग-अलग कंपनियों पे हर साल टैक्स लाइबिलिटी गिरती कम होती रहती है। हो सकता है किसी कंपनी को स्पेशल एग्जेम्पशन मिला हो, किसी ने स्पेशल इकोनॉमिक जोन में शुरुआत की हो तो कुछ साल का टैक्स ब्रेक मिला हो। तो ये देखने के लिए कि अगर टैक्स नहीं लगता तो ये कंपनी कितना प्रॉफिट कमाती, उसके लिए ये कॉलम होता है। इसके बाद आता है टैक्स, ये सरकार को कितना टैक्स पे किया किसी कंपनी ने वो दिखाता है। और उसके बाद ये सब हटके आता है कि कंपनी ने कितना वाकई में नेट प्रॉफिट कमाया, इंटरेस्ट को कंसिडर करके, डेप्रीसिएशन हटा के, एक्सेप्शनल आइटम्स को एडजस्ट करके, टैक्स पे करके, सब कुछ करके कितना सच में शुद्ध मुनाफा कंपनी ने कमाया, वो नेट प्रॉफिट होता है। इसके बाद आता है एडजस्टेड ईपीएस। अब ये आपको सिंपल बताता है कि नेट प्रॉफिट है मान लीजिए पचास रुपए और टोटल शेयर्स थे दस, तो पर शेयर प्रॉफिट या अर्निंग पर शेयर कितना हुआ। तो अगर पचास रुपए प्रॉफिट है और टोटल शेयर्स हैं दस, तो मैं पचास को दस से डिवाइड करूंगा तो अर्निंग पर शेयर हुआ पाँच रुपए। एक शेयर अगर मेरे पास है तो मैंने उसके बदले पाँच रुपए का मुनाफा कमाया, ये मुझे ईपीएस बताता है। तो इस तरीके से ये सारे मेन हेड्स हैं profit and loss statement में। इसमें हम अगले कुछ ही हफ्तों में कुछ और कॉलम्स डाल रहे हैं ताकि आपको और क्लियर हो सके और और डिटेल में हम profit and loss statement देख सके। हाँ, इसमें एक ज़रूरी चीज़, जैसे अगर आपको देखना है कि अदर इनकम में कहाँ से आई इनकम या एक्सेप्शनल आइटम्स, तो ये क्या एक्सेप्शनल हुआ कि गोदरेज ने ढाई सौ करोड़ रुपए कमा लिए, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप डॉक्यूमेंट सेक्शन पे जाएं, एनुअल रिपोर्ट डाउनलोड करें और उसमें कंट्रोल फाइंड करके profit and loss statement के नोट्स में चले जाएं और वहां आपको ये डिटेल मिल जाएगी कि अदर इनकम एग्जैक्टली क्या थी, एक्सेप्शनल आइटम एग्जैक्टली क्या था, या जो भी आप जानना चाहते हैं वो आपको डॉक्यूमेंट सेक्शन में एनुअल रिपोर्ट डाउनलोड करके मिल जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दबा दीजिए सब्सक्राइब बटन को और बेल आइकन को, ताकि कोई भी फ्यूचर वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मैं लाता रहूंगा ऐसे और बहुत सारे videos. This is pranjal kamra signing off. Bye bye.